आज हम देखते हैं मैथमेटिक्स बुक क्लास फोर्थ के कुछ वर्ड प्रॉब्लम्स की। एक्सरसाइज 3.3। यहाँ पर हमारे पास कुछ वर्ड प्रॉब्लम्स हैं और कुछ mental maths है जो हमने मेंटली करनी है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं question number 6। In 1998 three sugar factories produced 28,587, 41,889 and 9,715 bags of sugar respectively. How much total sugar was produced by these factories? 1998 में तीन शुगर की फैक्ट्रीज ने कुछ शुगर के बैग्स बनाए। कितने बनाए वो दिए हुए हैं यहाँ पर। तीनों ने अलग-अलग बनाए। हमें बताना है कि इन तीनों फैक्ट्रीज ने मिला के टोटल शुगर कितनी प्रोड्यूस की, वो फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर टोटल शुगर प्रोड्यूस बतानी है। तो क्या करेंगे टोटल फाइंड आउट करने के लिए? वेरी सिंपल, तीनों को ऐड कर देंगे तो इससे हमारा आंसर आ जाएगा। तो इसको आप कर सकते हैं खुद, तीनों नंबर्स आपने ऐड करने हैं, ये आप ट्राई करके देखिएगा। Now question number 7, a house building corporation built 13,785 flats in the year 2014 and 21,307 flats in the year 2015. How many flats were built in the 2 years? House building corporation ने कुछ फ्लैट्स बनाए। 2014 में उन्होंने 13,785 फ्लैट्स बनाए और 2015 में 21,307 फ्लैट्स बनाए। How many flats were built in 2 years? दोनों सालों का मिला के उस कॉरपोरेशन ने कितने फ्लैट्स बनाए 2 इयर्स में, ये हमें बताने हैं। तो टोटल फाइंड करना है 2 इयर्स का, तो यहाँ पर भी ऐड हो जाएगा। इसे भी आप इजीली कर सकते हैं। चलिए कुछ mental maths के क्वेश्चन हैं, ये देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, 19 प्लस 12 इक्वल्स टू 20 प्लस डैश। यहाँ पर आपको बताना है कि 20 के साथ हम कौन सा नंबर लिखेंगे जिससे कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों सेम होंगे। अब देखिए 19 प्लस 12 करते हैं पहले, कितना हो जाएगा 31, और राइट हैंड साइड है 20 प्लस डैश। अब लेफ्ट हैंड साइड हमारे पास आंसर आ रहा है 31, तो राइट हैंड साइड भी 31 होना चाहिए। तो 20 के साथ हम कौन सा नंबर ऐड करेंगे जिससे ये 31 बन जाएगा? तो ये तीन ऑप्शन है हमारे पास, तो तीनों में से बेस्ट ऑप्शन कौन सा होगा? 11। जब 20 में 11 ऐड करेंगे तो हमारा आंसर आएगा 31, तो दोनों इक्वल हो जाएंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है C option. Then question number 2, Two hundred twenty one plus zero, two hundred twenty one में ज़ीरो ऐड करेंगे तो हमें कौन सा नंबर मिलेगा? किसी भी नंबर में जब ज़ीरो ऐड होता है तो वो नंबर सेम वैसे ही रहता है। तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा? बी पार्ट। क्योंकि ये mental maths है तो इसको हमने ओरली ही कोशिश करनी है सॉल्व करने की। Then third part, thirty five thousand six hundred twenty one plus dash equals to thirty five thousand six hundred twenty one. Thirty five thousand six hundred twenty one में हम कौन सा नंबर ऐड करेंगे जिससे कि ये आंसर सेम उतना ही रहेगा? तो ज़ीरो ऐड करेंगे। जब किसी के साथ ज़ीरो ऐड होता है तो वो नंबर सेम वैसे ही रहता है। Fourth part, three thousand six hundred fifty two plus dash equals to five thousand. Three thousand six hundred fifty two में आपको बताना है कि आप कौन सा नंबर ऐड करोगे जिससे कि आपको फाइव थाउजेंड मिले। अब आप इन तीनों ऑप्शंस में से अगर एक नज़र में देखेंगे, देखिए ए पार्ट नहीं हो सकता। अगर आप वंस प्लेस को ऐड करते हैं, उधर है थ्री सिक्स फाइव टू में वंस प्लेस में नंबर है टू और इधर है ज़ीरो, तो आपको क्या मिलेगा? टू मिलेगा। लेकिन अगर हमारा आंसर देखते हैं तो वहाँ पर ज़ीरो आना चाहिए। तो ये भी एक तरीका है, पूरा नंबर ऐड करने के बजाय आप पहले वंस प्लेस को चेक कर लीजिए कि किससे आपको ज़ीरो मिल रहा है। अब देखिए बी पार्ट, बी पार्ट में क्वेश्चन में थ्री सिक्स फाइव टू है, यहाँ पर वंस प्लेस में टू है और जो बी पार्ट का आंसर है इसमें हमारे पास वंस प्लेस पर नंबर है एट। तो देखिए eight plus two ten, zero मिल रहा है, इसका मतलब बी पार्ट होने के पूरे चांसेस हैं। सी पार्ट को भी अगर आप चेक करेंगे तो देखिए क्वेश्चन में वंस प्लेस पर टू है और आंसर में ज़ीरो है, तो two plus zero is two, तो वो मैच नहीं होगा। That means हमारा करेक्ट आंसर है बी पार्ट। तो इस तरह से हम पहले कोशिश करेंगे फाइंड आउट करने की, फिर हम दोनों को ऐड करके देखेंगे तो हमें ऑब्वियसली फाइव थाउजेंड मिल जाएगा। Now fifth part, sum of place value of three in fifty three thousand two hundred one and forty two thousand three hundred one is. Three की प्लेस वैल्यू हमें बतानी है पहले तो दोनों नंबर्स में और उसका सम फाइंड करना है। अब देखिए fifty three thousand two hundred one में थ्री की प्लेस वैल्यू कितनी है? थ्री थाउजेंड और forty two thousand three hundred one इसमें थ्री की प्लेस वैल्यू कितनी है? थ्री हंड्रेड। तो दोनों को ऐड करेंगे, उधर है थ्री थाउजेंड इधर है थ्री हंड्रेड, तो हमारा आंसर क्या होगा? थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड। तो B part is the correct answer. Then six part, one eight two nine plus one one seven one, दोनों को ऐड करके आपको कौन सा नंबर मिल रहा है? अब देखिए ए पार्ट तो नहीं मिलेगा, इतना बड़ा आंसर हमें मिल ही नहीं सकता। बी पार्ट ये इतना छोटा नंबर है, ये भी नहीं मिल सकता क्योंकि हम फोर डिजिट के नंबर्स को ऐड कर रहे हैं तो सिक्स हंड्रेड फिफ्टी एट नहीं आएगा कभी भी। और ये वैसे भी बहुत ईजी है, इसको हम ऐड करके भी देख सकते हैं। C part will be the correct answer.
तो आप इनको ऐड करके चेक भी करेंगे। देखिए मेंटली आप चेक कर सकते हैं। नाइन एंड वन टेन का zero carry one, seven and two nine और वो जो वन है ऐड हो जाएगा ten, again zero carry one, eight and one nine and one ten, zero carry one, one और वन टू और जो कैरी वन है थ्री। तो हमारा आंसर आ गया three thousand. Question number seven, fill in the missing objects. यहाँ पे हमें कुछ मिसिंग ऑब्जेक्ट्स हैं, ये बताने हैं कि इसकी जगह पर कौन सा आंसर आएगा। अब यहाँ पर देखते हैं ए पार्ट में टू प्लस नीचे बॉक्स बना है तो टू के साथ कौन सा नंबर ऐड होगा जिससे कि आपको आंसर फाइव मिले, तो थ्री आएगा। तो फर्स्ट बॉक्स में क्या आएगा, थ्री। चलिए सेकंड में आते हैं, सिक्स, सिक्स के ऊपर बॉक्स है, सिक्स के साथ कौन सा नंबर ऐड करेंगे जिससे कि आपको आंसर कितना आना चाहिए, नाइन, तो थ्री ऐड करेंगे। तो सिक्स के ऊपर जो बॉक्स है इसमें थ्री आ जाएगा। नेक्स्ट फाइव प्लस फोर, तो इसका आंसर नाइन आ गया। देन नेक्स्ट फाइव के ऊपर बॉक्स बना हुआ है और आंसर आपको कितना चाहिए, एट, तो इस बॉक्स में क्या आना चाहिए, three, five plus three eight, तभी एट बनेगा। Now next six plus one it is seven, तो लास्ट वाले बॉक्स में जो सबसे नीचे इधर आ जाएगा सेवन। सिमिलरली बी पार्ट देखते हैं, टू प्लस बॉक्स बना है, नीचे आंसर आना चाहिए फाइव, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा three. Next two plus seven it is simple nine हो गया। फिर नेक्स्ट फोर है, फोर के ऊपर एक बॉक्स है, तो फोर के ऊपर बॉक्स बना है तो हम इसको कैसे करेंगे, आंसर हमें एट चाहिए, यहाँ पर आना चाहिए four. Then next six plus one नीचे बॉक्स बना है seven. Then next six plus box नीचे है एट, तो सिक्स में कौन सा नंबर ऐड होगा जिससे एट आ जाए, इट इज़ टू. तो हमारा आंसर इस तरह से आ जाएगा। अब ये सभी क्वेश्चंस आप एक बार खुद इसको करके देखेंगे तो आई थिंक आपसे ये हो जाएंगे मेंटली, और इस तरह से करने से हमारी कैलकुलेशन करने की स्पीड भी इंक्रीज़ होती है। Thank you.